The Ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। हाल ही में जो बजट अनाउंस हुआ उसमें रूफटॉप सोलराइजेशन की बात हुई थी। लॉजिक क्या है इसका? मतलब क्या what should the end consumer know?
So government दो चीज़ें बोल रहा है। उन्होंने सबसे पहले एक अच्छी चीज़ क्या की, सोलर uh, के लिए सब्सिडी बढ़ा दी। एंड यहाँ पे uh, पहली बार मैंने मैंने पर्सनल एक्सपीरियंस किया, जनरली गवर्नमेंट ना सब्सिडी घटाने की बात करती रहती है, जैसे इंडस्ट्री बड़ी होती है। uh, हमने फीडबैक दिया कि देखिए अमीर तो सोलर जा रहे हैं, बट जो मिडिल क्लास फैमिलीज़ हैं uh, उनके लिए अभी भी इन्वेस्टमेंट महंगी पड़ रही है एंड उनको ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है, और मैक्सिमम india की पॉपुलेशन तो वहीं बैठी है। उन्होंने सब्सिडी बढ़ा दी, तीन महीने लिए डिस्कशन में, एंड I am sure मतलब ये सीधा टॉप से ही मैसेज आया क्योंकि इतना आसानी से तो बजट पास नहीं होता। आ, उन्होंने वो फीडबैक लिया एंड तेईस परसेंट सब्सिडी बढ़ा दी। अब मिडिल इनकम फैमिलीज़ को ज़्यादा सब्सिडी मिल रही है। आ, तो ये बजट में एक चीज़ उन्होंने डाली, उन्होंने लगभग एक डेढ़ साल पहले आ, एक वेबसाइट सिंपल सी बना दी आ, जहाँ पे पूरे देश भर में जो भी कस्टमर है वो सोलर जाने के लिए एप्लीकेशन लगा सकता है। आ, आपका जो बिजली विभाग है वो आपको येस बोल देगा, अप्रूवल दे देगा। वहाँ पे आप अपनी सोलर कंपनी जो भी वेंडर है उनको सिलेक्ट करके आप आगे बढ़ के आ, काम कर सकते हैं। जो मैं आपको पहले बता रहा था कि जबलपुर में चालीस पेपर लगते थे, आप ये सोचिए मुझे जो चालीस पेपर जबलपुर में लगते थे, कोई डिफरेंट चालीस पेपर मुझे भोपाल में लगते थे, क्योंकि हर जगह पे बिजली विभाग अलग है, कहीं पे साठ पेपर लग रहे हैं, तो स्टैंडर्डाइजेशन नहीं था। यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक सिंपल सी वेबसाइट बना के उसको नेशनल रूफटॉप सोलर पोर्टल बोलते हैं, चीज़ें सिंपल कर दी। एंड जो सब्सिडी थी, आ, पहले क्या होता था, सरकारें बोलती थी कि सोलर कंपनी अगर सौ रुपये का प्रोजेक्ट है आ, तो अस्सी प्रतिशत गवर्नमेंट देगी, सॉरी कस्टमर देगा, बीस प्रतिशत गवर्नमेंट देगी, बट सोलर कंपनी को देगी। अब आप सोचिए सरकार से तुरंत तो पैसा नहीं आता, आ, कौन सी कंपनी अपना पैसा बहुत अटकाएगी और सोलर लगाएगी, तो इंडस्ट्री रुक गई थी। एंड इन्होंने ये प्रॉब्लम सुनी एंड प्रॉब्लम को पलट दिया। उन्होंने बोला ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट पीएमओ ने अपनी मुहिम निकाली, पीएम का फेस लगा के उन्होंने बोला कि यार मोदी जी गारंटी करते हैं कि सब्सिडी जो है ना, कस्टमर आप पूरे आपके सौ रुपये सौ परसेंट भरो आप सोलर प्रोजेक्ट का, बीस परसेंट तीस परसेंट जो सब्सिडी है मैं आपके अकाउंट में एक महीने में दूंगा। एंड विश्वास नहीं था कि होगा नहीं होगा, ये हो गया। अब लोग जब सोलर जाते हैं तो पूरा दो लाख जो है खुद से भर देते हैं, चालीस हज़ार उनके अकाउंट में दस दिन से तीस दिन में आ जाते हैं।
सोलर पावर की वजह से गवर्नमेंट के लिए क्या फ़ायदा है? मतलब why are they backing it so much? Logic क्या है?
दो तीन कारण है। सबसे पहला, सो मैं आ, मेरे पिछले जॉब में india के लिए बैंकर था, जहाँ पे india इंडियन गवर्नमेंट को भी जब पैसा उठाना पड़ता है आ, दूसरे देशों से, तो उन्हें कुछ कमिटमेंट देने पड़ते हैं। अब जो क्लाइमेट चेंज की बात होती है तो india पे बहुत प्रेशर है कि आप इतना मतलब कोयला यूज़ करते हो, पेट्रोल यूज़ करते हो, आप क्लाइमेट चेंज में इन्वेस्ट करो, हम वरना आपको पैसे नहीं देंगे, हम आपको सात परसेंट पे लोन देने की जगह नौ परसेंट पे देंगे। अब india की इकोनॉमी के लिए वो दो परसेंट अरबों करोड़ों बिलियंस ऑफ डॉलर्स पे ना बहुत बड़ी बात है। तो वो एक प्रेशर इंडियन गवर्नमेंट पे इन जनरल है। दूसरा, आ, ऐसा नहीं ना कि हर कोई मक्कार है सरकार में, लोग बीस साल तीस साल आगे की सोच रहे हैं, उनको पता है कि अगर आज इन्वेस्ट नहीं किया तो कल बहुत भुगतेंगे इस चीज़ में। एंड uh, तो ये एक इन जनरल फॉरवर्ड लुकिंग चीज़ भी है। कमर्शियली अब क्यों फ़ायदा है गवर्नमेंट के लिए? मैन्युफैक्चरिंग हम डाल चुके हैं, उनको डिमांड क्रिएट करनी है uh, यहाँ पे। एंड uh, बाकी जो भी सोर्सेज ऑफ पावर है ना, कोयला है, महंगा ही हो रहा है, india को बहुत कोयला इंपोर्ट करना पड़ता है। इंडोनेशिया कभी उठ के बोल देता है, जहाँ पे बहुत कोयला हम इंपोर्ट करते हैं इंडोनेशिया से, सॉरी हम अभी नहीं देंगे।
हम्म ऐसे ही।
हाँ, क्योंकि चाइना ने बोल दिया कि अब हम खरीद रहे हैं तुमसे। ये geopolitics, आप सोचो सडनली बिजली महंगी हो गई, इन्फ्लेशन आ गई, आप this is energy security, आपको कंट्रोल ही नहीं है। आ, अगर कभी दुबई सॉरी या, या रशिया ने बोल दिया कि नहीं हम आपको ऑयल नहीं दे पा रहे, महंगा कर दिया, भले कितने भी अच्छे दोस्त बट सब अपना पहला फ़ायदा देखेंगे। india के पास एनर्जी सिक्योरिटी नहीं है, हम खुद की पावर बना के हम डिपेंडेंट नहीं है। आप सोचिए ना, एक, एक बार अगर हम इन्वेस्टमेंट के लिए कैपिटल ढूंढ पाए, पच्चीस साल तक हमें कुछ और इन्वेस्ट नहीं करना, तीन साल पाँच साल में हमारा पैसा रिकवर हो गया, बीस साल की फ्री बिजली है।
हम्म।
ये सिर्फ होम ओनर के लिए नहीं है, देश के लिए भी है। हम डिपेंडेंट नहीं है, हम चाइना पे डिपेंडेंट नहीं है, हम रशिया पे, सऊदी पे, यूएस पे, एंड फिर हमारी कंट्री एक्चुअली ब्लूम कर पाएगी। सो सोलर, विंड, सारे जो भी, मतलब हम अगर खुद की बिजली बना पाए, खुद की पावर बना पाए, we will become a much stronger nation. And फिर
आत्मनिर्भर भारत का लॉजिक है ये।
आत्मनिर्भर भारत, मतलब एक तरह के मैन्युफैक्चरिंग करो, बट हम, आ, हम दबेंगे नहीं, आ, जो कि हम दबते थे पहले।
जो हाँ जो हम दबते थे पहले और जियोपॉलिटिकल गेम है ये बेसिकली कि अगर हर घर में बिजली बनी तो इसका ये मतलब है कि कल अगर मान लो हाइपोथेटिकली कोई वर्ल्ड वॉर टाइप सिचुएशन हो गई और दूसरे देश हमें पावर कोयला नहीं दे पाए एटलीस्ट लोगों के घरों में तक बिजली तो पहुंचेगी।
Yes yes,
बिजली किन किन चीज़ों के लिए लगती है? एक घरों के लिए commercial purposes offices factories
everything that you do requires electricity. आप अनाज बना रहे हो ना, आपको इरिगेशन के लिए आपको पंप, पंप में लगता है।
हम्म
आ, आप फैक्ट्री में आप कुछ भी कंज्यूम कर रहे हो, माइक बना रहे हो आप, आपको इलेक्ट्रिसिटी तो कंज्यूम कर रहे हो, तो इलेक्ट्रिसिटी इज क्या बोलते हैं, मतलब डायरेक्ट कोरिलेशन है आपके बिजली के कंजम्पशन का, बिजली के रेट का, बिजली कितने, आ, उसका प्रोडक्शन कितना बढ़ रहा है टू your जीडीपी।
हम्म
और india बात बोलते हैं ना हम लोग के पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाएंगे, आ, दस ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाएंगे। आ, दस, द, सबसे पहली चीज़ जो गवर्नमेंट लिखती है, भाई इतने ट्रिलियन बनाएंगे ना तो मेरी बिजली की खपत तो चार गुना दस गुना हो रही है, मैं पहले वो क्या बनाऊँ।
वाह।
तो सड़कें तो चलो ठीक है, हर किसी को दिखती है रास्ते पर, बट uh, सबसे पहला इन्वेस्टमेंट पावर में जाता है। अगर मेरे पास पावर नहीं है मैं करूँगा क्या? एंड इकोनॉमी पे कैसे हेल्प करता है? मैं uh, दो दिन पहले मुझे टाटा पावर के सीईओ को मिलने का मौका मिला। उन्होंने इतना अच्छा डिस्क्राइब किया कि क्योंकि मतलब वो तो क्या बोलते हैं, नेशन बिल्डिंग बहुत क्लोजली देख रहे हैं, भले मेरे कॉम्पिटिटर है, I am happy to speak about it. उन्होंने बोला कि यार किसी छोटे गांव में जब बिजली और मिलने लग जाती है तो वहाँ की इकोनॉमी बढ़ जाती है। किसी उनको जर्नलिस्ट ने पूछा कि यार कैसे? बोला यार पहले वो आठ घंटे दिन में ही काम करते थे, अब जब बिजली बन रही है तो आटा चक्की ना लंबी चल पा रही है, ट्यूशन क्लास लंबे चल पा रहे हैं, दुकानें ज़्यादा देर तक आ, दुकानें चालू रख के इकोनॉमी मल्टीफोल्ड बढ़ने लग जाती है, क्योंकि लोगों के पास में एवेन्यूज़ आ जाते हैं कि यार चलो ठीक है मेरे पास में और काम करने का ना ज़रिया है।
हम्म।
आ, तो पावर है, इलेक्ट्रिसिटी है, तो जीडीपी की ग्रोथ है। आ, मैं अंधेरे में आपको काम करने नहीं बोल सकता ना, उतना सिंपल है। और स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि यार बिजली बहुत सारी चाहिए और सस्ती चाहिए, आ, अगर महंगी होगी तब भी तो आप नहीं खरीदोगे। आ, तो वो ये दो चीज़ अगर हो गई तो सुपर पावर एक्चुअली बनने का ना एक बहुत बड़ा पार्ट रहेगा कि हम खुद की बिजली बना रहे हैं।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।